Archana's Veg Pakshala में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कच्चे केले के पकौड़ों की रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। ये एक बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट TeaTime Snacks है। इसे आप इवनिंग चाय के साथ में सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है और बहुत स्वादिष्ट बनता है। इसके लिए हमें कच्चे केलों की आवश्यकता होती है। तो आइए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। पकौड़े बनाने के लिए हमने कच्चे केले ले लिए हैं, इसको अच्छी तरह से धो लिए हैं। धोने के बाद में इसके दोनों सिरे हम कट कर देंगे और इसे चाकू नहीं तो पीलर से इसके छिलके निकाल देंगे। जैसे ही केले के छिलके उतर जाएँगे, इसे तुरंत हमें पानी में डाल देना है और पानी में एक चम्मच नमक डाल देंगे। इस तरह से पानी में यदि हम डाल के रखते हैं तो केले काले नहीं पड़ते हैं। अब हम एक एक केले को लेंगे और अच्छी तरह से इसको हाथ से थोड़ा निचोड़ देंगे, ऐसे दबा से देंगे और उसके बाद में इसके स्लाइस कट कर लेंगे। लंबे लंबे हमें स्लाइस कट करना है और वापस इसको पानी में ही डाल के रखना है। पकौड़े के घोल के लिए हमने चार बड़े चम्मच बेसन ले लिया है और बेसन के अंदर एक चम्मच हम चावल का आटा मिलाएँगे। चावल का आटा मिलाने से पकौड़े बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और इसके अंदर हम थोड़ी सी हींग मिलाएँगे। हींग मिलाने से ये नुकसान नहीं करेंगे, तो इन सबको हम मिला के छान लेंगे अच्छी तरह से। छानने के बाद में अब इसमें हम मसाले डालेंगे। एक चम्मच हमने लाल मिर्ची का पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच से थोड़ा कम सफ़ेद तिल डाले हैं, आधा चम्मच हल्दी और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और ये सब डालने के बाद में थोड़ी सी हम इसमें अजवाइन डालेंगे। अजवाइन से नुकसान नहीं करते, इसलिए अजवाइन पकौड़े में ज़रूर डालना चाहिए। अब हमने डाला है इसमें कोकोनट मिल्क पाउडर। तो कोकोनट मिल्क पाउडर में गुठले बहुत, लम्स बहुत रहते हैं, इसके लिए हमने इसको छान लिया है। इसको अच्छी तरह से छान लेंगे और छानने के बाद में इन सबको हम मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने से पहले इसमें हम आधी चम्मच बेकिंग सोडा मिलाएँगे। अब सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक घोल तैयार कर लेंगे। और पानी हमें थोड़ा-थोड़ा ही डालना है। बेसन में हम एक साथ ज़्यादा पानी डालते हैं तो इसमें लम्स पड़ जाते हैं, जो कि बाद में निकालना बड़ा मुश्किल होता है। तो इसके लिए पानी हमें थोड़ा-थोड़ा डालकर ही इस तरीके से एक अच्छा सा घोल तैयार कर लेना है। अब हम एक पैन में ऑयल डालेंगे और इसे गर्म करेंगे। जो भी ऑयल आप खाते हैं वो आप डाल सकते हैं। तो जब ऑयल गर्म हो जाएगा, थोड़ा चेक कर लेंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसको निकाल देंगे। जो हमने चेक करने के लिए डाला था थोड़ा सा बेसन, इसको हम निकाल देंगे। और केलों को जो हमने पानी से निकाल के बेसन में डाल दिया था, जो केले की हमने स्लाइस की थी, उन सबको हमने पानी से अलग निकाल लिया था और इन केलों की स्लाइस को हमने बेसन में डुबा दिया। और एक एक स्लाइस को बेसन के घोल में डुबा डुबा के हम सावधानी से तेल में डालते जाएँगे। और एक बार में जितनी भी आते हैं उतनी डाल दीजिए और सब डालने के बाद में हमें तुरंत इसे नहीं पलटना है, थोड़ा टाइम बाद में हम इसे दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से पलट के सेकेंगे। जब ये एक साइड से अच्छी तरह से फ्राई हो जाएँगे तो फिर हम चिमटे से इसे पलट देंगे दूसरी साइड से और सबको हम इसी तरह से सावधानी से पलट देंगे। और इस तरह से जब हम चिमटे से पलटते हैं तो ये एक दूसरे से चिपके भी होते हैं तो निकल जाते हैं। और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन, बने हैं और चिमटे से पलटते समय ही हमें पता चल जाता है ये कितने क्रिस्पी बने हुए हैं, क्योंकि इसमें हमने चावल का आटा डाला है तो उससे ये बहुत क्रिस्पी बन जाते हैं। अब ये दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं और एकदम फूले फूले से बन गए हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं और फिर निकालने के बाद में इसी तेल में बाकी बचे पकौड़े भी हम फ्राई कर लेते हैं। लीजिए, स्वादिष्ट केले के पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं। आप इसे किसी भी पसंद की चटनी के साथ में आप खा सकते हैं। इसे आप नारियल की चटनी के साथ में खाइए, टमाटो केचप के साथ में भी बच्चे इसे खाना बहुत पसंद करते हैं। और कोई भी स्पाइसी चटनी हो, धनिया की चटनी हो, किसी के साथ में भी ये बहुत टेस्टी लगेंगे। और ये यदि चटनी ना भी हो तो भी ये बिना चटनी के भी ऐसे खाने में भी बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएँगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you.